इधर छत्तीसगढ़ की गोधन न्याय योजना ने अपनी शुरुआत के साथ ही प्रदेश में एक नई आर्थिक सामाजिक क्रांति का आगाज किया है। बहुत कम समय में इस योजना ने अपनी महत्ता और सार्थकता साबित कर पूरे देश का ध्यान अपनी ओर आकर्षित की है। इस अनूठी योजना ने लोगों को रोजगार के साथ अतिरिक्त आय का जरिया भी मुहैया कराया है, जिसमें मुख्य रूप से महिलाओं को विशेष रूप से रोजगार के अवसर मिले हैं। देखिए उभरते छत्तीसगढ़ की खास रिपोर्ट।
छत्तीसगढ़ शासन की महती योजना गोधन न्याय योजना की गूंज अब छत्तीसगढ़ के साथ ही देश के अन्य राज्यों में भी बखूबी हो रही है। केंद्र सरकार ने भी इस योजना को हाथों हाथ लिया है। गोबर से वर्मी कंपोस्ट और गोबर से पेंट बनाकर एक और मुकाम हासिल कर लिया गया है। गोधन न्याय योजना के तहत जहां पशुपालकों से गोबर खरीदी की जा रही है, वहीं इस गोबर से गोठानों में स्व सहायता समूहों के द्वारा वर्मी खाद बनाकर उसका विक्रय कर समूह के सदस्यों ने इसका भरपूर लाभ उठा रही हैं। आज यही वजह है जो उनके जीवन में एक बड़ा बदलाव देखने के लिए मिल रहा है, जिसका जीता जागता उदाहरण स्वच्छ मनेन्द्रगढ़ क्षेत्र संघ की महिलाएं में देखी जा सकती है। गौरतलब है कि नवीन जिला मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर के अंतर्गत जिला मुख्यालय मनेन्द्रगढ़ के शहरी गौठान में वर्मी खाद निर्माण में संलग्न स्वच्छ मनेन्द्रगढ़ क्षेत्र स्तरीय संघ का टर्नओवर एक करोड़ तक जा पहुंचा है। वर्ष 2020 में योजना के शुभारंभ में साथ ही गौठान में गोबर खरीदी का कार्य शुरू किया गया था। आज इस संघ द्वारा एक लाख तीन सौ बारह क्विंटल वर्मी खाद विक्रय किया जा चुका है, जिसकी राशि एक करोड़ बत्तीस हजार रुपए बनती है। इसमें समूह का शुद्ध लाभ छत्तीस लाख तिहत्तर हजार रुपए हो गया है। पूरे जिले में वर्मी कंपोस्ट खाद उत्पादन करने वाले विकासखंड मनेन्द्रगढ़ की स्वच्छ मनेन्द्रगढ़ क्षेत्र स्तरीय संघ की सदस्य सविता दास बताती हैं कि जब गोधन न्याय योजना शुरू हुई थी तो शहर के गौठान में समूह के द्वारा जुड़कर वर्मी कंपोस्ट निर्माण का कार्य शुरू किया गया था। जैसे जैसे उत्पादन और विक्रय से लाभ मिला, लोगों का इसके प्रति नजरिया बदलने लगा। इस योजना से हमें स्वरोजगार का जरिया मिल गया है और वर्मी खाद विक्रय से जो लाभांश मिला है उससे महिलाओं में अधिक स्थिति मजबूत हो गई है।
मनेन्द्रगढ़ में जो गोधन न्याय योजना चलाई जा रही है, हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय भूपेश बघेल जी की बहुत महती योजना है। हमारी महिलाओं को आगे बढ़ाने के लिए, उनका जीवन स्तर ऊंचा करने के लिए, उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत करने के लिए योजना चलाई जा रही है। और इसी तारतम्य में हमारे जो मनेन्द्रगढ़ में महिलाएं हैं, सेवेंटी फोर, चौहत्तर महिलाएं इस कार्यरत हैं, वो गोबर बेच रही हैं। और गोबर खरीदने वालों की बात करूं तो जो गोबर में जिसका, जिनके खाते में पैसा हमारे सीएम साहब के द्वारा जा रहा है, उनकी भी आर्थिक स्थिति मजबूत हो रही है। उसके साथ साथ जो हमारी महिलाएं गोबर हमारे जो उसमें गोठान में आ रहा है, उस उस गोबर को वो लोग खाद बनाती हैं, खाद बना के बिक्री कर रही हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगी, एक करोड़ टर्नओवर पूरे chattishgarh में हमारा मनेन्द्रगढ़ पहला शहर है जो सबसे ज़्यादा खाद बेचा है और हमारी महिलाएं स्वावलंबी हुई हैं और उनका जीवन स्तर ऊंचा हुआ है। इसके लिए मैं माननीय यशस्वी अपने मुख्यमंत्री को नगर पालिका परिषद मनेन्द्रगढ़ की तरफ से कोटि कोटि धन्यवाद ज्ञापित करती हूँ कि हमारे मुख्यमंत्री जी ने हमारी महिलाओं का जीवन स्तर ऊंचा किया, उनकी आर्थिक स्थिति को मजबूत की। आज हमारी महिलाएं अपने बच्चों को पढ़ाई लिखाई के लिए, शादी ब्याह के लिए उनको दर दर भटकना नहीं पड़ा, वो स्वयं स्वावलंबी हैं और स्वयं अपने पैरों पर खड़ी हुई हैं। मनेन्द्रगढ़ में भी योजना जल्दी ही चालू की जाएगी। अभी सूरजपुर में हम देखें कि वहाँ पे पेंट गोबर के द्वारा किया जा रहा है, तो जब हमारा एक करोड़ का टर्नओवर यहाँ पे खाद का है, तो हमारी अगली योजना यही है कि हम भी गोबर से पेंट बनाएं और उसमें भी हमारी महिलाएं स्वावलंबी बने।
गौरतलब है कि इस समूह में कुल तिहत्तर महिलाएं जुड़ी हुई है, यानी कि सीधे यह कह सकते हैं कि तिहत्तर महिलाएं स्वरोजगार से जुड़ी हुई हैं। गौठान में वर्मी कंपोस्ट खाद उत्पादन के काम से जुड़ी कोई महिला निर्धन परिवार से है तो किसी ने कभी घर से बाहर निकलकर कभी काम नहीं किया। इस काम से हुई कमाई ने उन्हें अपने परिवार का मजबूत स्तंभ बनाया है, उन्हें आत्मविश्वास और आत्मनिर्भरता का रास्ता दिखाया है।
ये गोधन न्याय योजना के तहत जो हमारे 225 स्वीकृत गोठाने हैं, वहाँ पर शासन के दिशा निर्देश के अनुसार क्रियाशील गोठानों में गोबर क्रय कार्यवाही समूहों के द्वारा, गोठान समिति के द्वारा किए जा रहे हैं और क्रय करने के पश्चात जो उसके एक निर्धारित प्रक्रिया के तहत वर्मी कंपोस्ट खाद तैयार किए जा रहे हैं, उसको उन तैयार किए गए खादों को विभिन्न मतलब संस्थाओं में, चाहे वह वन मंडल अधिकारी हो, हार्टिकल्चर हो, कृषि विभाग हो, सहकारी समितियां हो, उसके माध्यम से विक्रय करने का विक्रय कराया जा रहा है। और कोशिश है कि कृषक ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में वर्मी कंपोस्ट का उपयोग करे, जिससे धान की उत्पादक में, फसल की उत्पादकता, पैदावार में वृद्धि होगा।
बहरहाल गोधन न्याय योजना से लाभान्वित हो रहे लोगों को अब आर्थिक संकट से नहीं जूझना पड़ रहा है। आज ये योजना प्रदेश ही नहीं बल्कि देश के अन्य राज्यों के लिए भी एक मील का पत्थर साबित हो गया है। Raftaar Media के लिए एमसीबी से पंकज कांत दुबे की रिपोर्ट।